सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। महाशिवरात्रि पर राशि अनुसार पूजन से शिव को करे प्रसन्न। महाशिवरात्रि के दिन शिव पूजा से सभी मनोकामनाएं पूरी हो सकती है। यदि कुंडली में दोष हो तो और कार्यों में परेशानी आ रही है तो राशि अनुसार देवों का देव महादेव के पूजन से सभी कष्टों का अंत होता है। इस साल की शिवरात्रि को बेहद खास माना जा रहा है, क्योंकि इस बार शिवरात्रि पर 117 साल बाद शनि और शुक्र का दुर्लभ योग बन रहा है। जानकारों के अनुसार इस साल शिवरात्रि पर शनि अपनी स्वयं की राशि मकर में और शुक्र ग्रह अपनी उच्च राशि मीन में रहेगा। यह एक दुर्लभ योग है जब ये दोनों बड़े ग्रह शिवरात्रि पर इस स्थिति में रहेंगे। इससे पहले ऐसी स्थिति साल 1903 में बनी थी। इस योग में भगवान शिव के आराधना करने पर शनि, गुरु शुक्र के दोषों से मुक्ति मिल सकती है। नए कार्यों की शुरुआत के लिए भी यह खास योग माना जाता है। शिवरात्रि का शुभ मुहूर्त 21 तारीख को शाम को पाँच बजकर बीस मिनट से महाशिवरात्रि के पर्व का मुहूर्त शुरू होकर अगले दिन यानी कि 22 तारीख दिन शनिवार को शाम सात बजकर दो मिनट तक रहेगा। रात्रि पहर की पूजा शाम को छह बजकर इकतालीस मिनट से रात बारह बजकर बावन मिनट तक होगी। अगले दिन सुबह मंदिरों में भगवान शिव की विधि विधान से पूजा की जाएगी। कहा जाता है कि पूरे विधि विधान से भोले की पूजा करने पर वह प्रसन्न होकर मनचाहा वरदान मनचाहा वरदान प्रदान करते हैं। मकर राशि के जातक महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर तांबे के लोटे से जल चढ़ाएं। इस राशि का स्वामी है शनि, अतः तेल और काली उड़द दान करें। किसी गरीब को काले कंबल का दान करें। शिवलिंग पर काले तिल चढ़ाने से अत्यंत लाभ होगा।